डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। इस्लामियात की क्लास में सबको वेलकम कहती हूँ। स्टूडेंट्स, कल हमने सबक नंबर दस रमज़ान मुबारक की पढ़ाई स्टार्ट की थी। आज हम उसकी रिमेनिंग पढ़ाई करेंगे, लेकिन पढ़ाई स्टार्ट करने से पहले आप सारे स्टूडेंट्स अपना होमवर्क नोट डाउन कर लें। होमवर्क आपका है इस्लामियात सबक नंबर दस सफ़ा नंबर तिरपन की पढ़ाई करें। इस्लामियात सबक नंबर दस सफ़ा नंबर तिरपन की पढ़ाई करें। सारे स्टूडेंट्स ने होमवर्क नोट डाउन कर लिया, तो अब सारे स्टूडेंट्स सफ़ा नंबर तिरपन निकालें। तो स्टूडेंट्स सबने सफ़ा नंबर तिरपन निकाल लिया। अच्छा बच्चों, कल हमने पढ़ा था रमज़ान मुबारक की अहमियत के बारे में, ठीक है। उसमें हमने क्या क्या पढ़ा था? उसमें हमने कहा था कि जो बंदा रोज़ा रखता है तो उसके लिए क्या होता है, उसके लिए दरिया की मछलियाँ दुआ करती हैं। इसके अलावा उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ हो जाते हैं। रोज़ादार जन्नत के दरवाज़े बाबुर्रयान से जन्नत में दाखिल होगा और रोज़ादार के लिए सत्तर हज़ार फरिश्ते दुआ करते हैं, ठीक है। हमने ये पढ़ा था ना। आज हम और पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलें। उमर, भाई ये तो तुमने बहुत अच्छी बातें बताई, लेकिन रमज़ान में ही ऐसा क्यों होता है? अब उमर ने यहाँ पर ज़ैद से सवाल पूछा कि जो बातें आपने बताई थी, ठीक है, अभी जो मैंने स्टार्ट में रिपीट की, तो ऐसा सिर्फ रमज़ान में ही क्यों होता है? अब ज़ैद ने क्या बताया? ज़ैद, मेरी अम्मी बताती हैं कि रमज़ान के महीने की बहुत अहमियत है, बहुत अहमियत है। अब वो अहमियत बता रहा है क्या है? नंबर वन, इस महीने में कुरान उतारा गया, इस महीने में कुरान उतारा गया। नंबर टू, ये महीना रहमत और बरकत का महीना है। और नंबर तीन, ये महीना सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। अब ये बता दिया ज़ैद ने उमर को कि मेरी अम्मी मुझे ये बताती है, इसलिए रमज़ान में बाकी महीनों के मुकाबले मुकाबले में रमज़ान की अहमियत ज़्यादा है। उमर, ये सब्र का महीना कैसे हुआ? ठीक है, अब उमर ने यहाँ पूछ लिया कि सब्र का महीना कैसे हुआ। आपको पता है ना, हम इसमें क्यों सब्र का महीना है? क्योंकि इसमें हम कुछ खाते पीते नहीं हैं। अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक हम फजर से पहले सहरी कर लेते हैं और फजर के बाद हम मगरिब तक कुछ नहीं खाते। जब मगरिब की अज़ान हो जाती है तो उसके बाद फिर हम अफ्तारी कर लेते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है कि हमने इसमें सब्र किया। ज़ैद, इसलिए कि हम फजर से कुछ देर पहले सहरी करते हैं, ठीक है। फजर से पहले हम सहरी करते हैं, पूरा दिन सब्र करते हैं, कुछ खाते पीते नहीं, ना खाते हैं ना पीते हैं, और मगरिब की अज़ान के होते ही रोज़ा अफ्तार करते हैं। झूठ, लड़ाई, गाली गलोच से दूर रहते हैं, इसलिए इसको सब्र का महीना कहते हैं। बच्चों, आपको पता है कि हमारा जो रोज़ा होता है तो वो सिर्फ खाने पीने से हम खाने पीने का नहीं होता कि हमने सिर्फ खाना पीना रोकना है। हमने रमज़ान में झूठ भी नहीं बोलना, लड़ाई भी नहीं करनी और किसी के साथ गाली गलोच भी नहीं करनी। वैसे तो ये हमारी ज़िंदगी का रूटीन होना चाहिए कि रूटीन में हमने ये काम बिल्कुल नहीं करना, बल्कि हमने अच्छे बच्चे बनना है, लेकिन रमज़ान में स्पेशली नहीं करना, ठीक है। उमर, भाई तुमने मुझे बहुत अच्छी बातें बताई, जज़ाकल्लाह। अब मैं घर चलूँगा, सुबह सहरी में भी उठना है। अस्सलाम वालेकुम। अब ज़ैद ने क्या कहा? ज़ैद, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा स्टूडेंट्स, होमवर्क आपको दिया है मैंने, आपने होमवर्क मस्ट करना है, ठीक है। और जिस तरह पिछले होमवर्क में मैंने बताया था, जो चार चीज़ें मैंने बताई थी, तो इसमें आप लोगों ने ये तीन चीज़ें मस्ट लर्न करनी है, ठीक है। ज़ैद को अम्मी ने जो जो बातें बताई थी कि रमज़ान के महीने की अहमियत क्यों है, ठीक है, क्यों सबसे पहले कि इसमें कुरान उतारा गया, फिर दूसरा कि ये रहमत और बरकत का महीना है और ये सब्र का महीना है। तो ये चीज़ें आप लोगों को मस्ट आनी चाहिए, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम।